नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पे आप लोगों का फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम मिल रहे हैं एक और नए टॉपिक के साथ, जिसका नाम है मानवीय पर्यावरण, बस्तियां, परिवहन और संचार। हमने पिछली कक्षाओं में बात करी थी कि कुछ जो हमारा प्राकृतिक पर्यावरण है वो किसी प्रकार की एक्टिविटीज़ करके विभिन्न प्रकार के परिमंडलों का निर्माण करता है। जैसे हमने पिछली कक्षाओं में पढ़ा था जैवमंडल, वायुमंडल और स्थलमंडल और जैवमंडल। उनके बाद हम बात कर रहे हैं कि कुछ एक्टिविटीज़ इंसान भी करता है। व्यक्तियों के द्वारा जो एक्टिविटीज़ की जाती हैं वो मानवीय क्रियाकलाप होते हैं और उसी के अंदर उसी से एक पर्यावरण का निर्माण होता है जिसको मानवीय पर्यावरण बोला जाता है। तो इसमें क्लास सेवन्थ की चैप्टर नंबर सेवन्थ है, इसका जो नाम है वो ह्यूमन इन्वायरमेंट है, यानी कि जो इन्वायरमेंट ह्यूमन क्रिएट करता है उसको मानवीय पर्यावरण कहते हैं। तो सबसे पहले वो कुछ रहने के लिए कुछ मकान, सेटलमेंट्स वगैरह क्रिएट करता है, उसी को हम कहते हैं मानव बस्तियाँ। इसके बाद में जब वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाएगा तो उसको परिवहन की ज़रूरत पड़ेगी, यानी कि Transport की। तो दूसरा हो गया परिवहन, यानी कि एक स्थान से दूसरे स्थान के ऊपर जाना। फिर तीसरी चीज़ है communication, यानी कि संचार। एक जगह से दूसरे स्थान पे वो जाके अपने कुछ मैसेज या किसी प्रकार की जो सर्विस है वो प्रोवाइड करवाएगा। ठीक है, तो इसमें हम यानी कि वो किस प्रकार से एक दूसरे आदमी से जुड़ा हुआ है इसके बारे में हम संचार में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम ले रहे हैं मानव बस्तियों को। तो मानव बस्तियां होती क्या है? तो इसके नाम से ही यानी कि बसना, इंसान जहाँ पे बसता है उसी को हम कहते हैं बस्ती, यानी कि Settlement. आदमी कहाँ सेटल है? जैसे हम बात करें, पहले इंसान रहता था कहाँ पे? गुफाओं में। कहाँ रहता था? गुफाओं में। पहले तो वो जंगलों में रहता था, फिर उसकी जब नीड बढ़ने लग गई तो वो मैदानी क्षेत्रों में आया, तो उसने गुफाओं का निर्माण किया। यहाँ पे गुफाओं का निर्माण बेसिकली इसलिए उसने किया कि उसकी जो जंगली जानवरों से सुरक्षा यहाँ पे हो पाती थी। इसके बाद में उसने छोटे-छोटे कच्चे मकान मकानों का निर्माण किया, झोपड़ी आकार का। इसके बाद में उसने आज स्थायी बस्तियों का निर्माण कर लिया। आप देखते हो कोठी या फिर विभिन्न प्रकार की जो इमारतें बनी हुई हैं, आज ये उन्होंने स्थायी बस्तियों का निर्माण किया।
तो इस प्रकार से मानव ने खुद के निवास के लिए, खुद के निवास के लिए कुछ सेटलमेंट्स, कुछ बस्तियां, बस्तियों का निर्माण कर लिया। उन्हीं को हम क्या बोलते हैं? मानव की बस्तियां। जहाँ पे ये बस्तियां निर्मित होती हैं उसको हम कहते हैं बसाव क्षेत्र। यानी कि जहाँ मानव के द्वारा रहने के लिए के लिए बनाए जाने वाले मकान, या फिर इसको हम ऐसे बोल सकते हैं कि वे स्थान जहां लोग अपने लिए घर बनाते हैं, मकान या इसको बनाए जाने वाले घर, जहां मानव के द्वारा रखने रहने के लिए, मानव के मानव के द्वारा बनाए जाने वाले घर, मानव के द्वारा बनाए जाने वाले घर, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं? बस्तियां बोलते हैं। जहां पे दूसरा जो आया है बसाव। जैसे हम कई बार नाम लेते हैं कि फला गांव वहां पे बसा हुआ है, तो जो बसा हुआ है वही क्या है? बसाव है। जहां पर बस्तियां बस्तियां बस्तियों का निर्माण किया जा सकता है उसको बोलते हैं बसाव क्षेत्र। जैसे हम किसी प्रकार की कोई पर्वत है तो वहाँ पे उसकी चोटी के ऊपर किसी प्रकार की जो है बस्तियों का निर्माण नहीं हो सकता, तो हम इसकी जो घाटी है यहाँ पे विभिन्न प्रकार के क्या कर लेंगे, घरों का निर्माण कर लेंगे। यहाँ पे विभिन्न प्रकार की क्या कर लेंगे, विभिन्न प्रकार की बस्तियों का निर्माण कर लेंगे। इसी को, इस क्षेत्र को हम बोलेंगे बसाव क्षेत्र। अब दोस्तों इसके बाद में हम बात करते हैं बस्तियां। तो बस्तियां दोस्तों दो प्रकार की होती हैं, दो प्रकार की होती है। मुख्यतः जो सेटलमेंट्स होती हैं वो दो प्रकार की होती हैं। पहली परमानेंट सेटलमेंट होती हैं, यानी कि स्थायी, स्थायी बस्तियां, और दूसरी अस्थाई, अस्थाई बस्तियां। अब दोस्तों ये स्थायी बस्तियां क्या होती हैं और अस्थायी बस्तियां कौन सी होती हैं? तो स्थायी बस्तियां आज वर्तमान में संपूर्ण विश्व में बनी हुई है। विभिन्न प्रकार के शहरों का निर्माण हुआ है, वो स्थायी बस्तियों से मिलकर ही हुआ है। वहीं बात करें अस्थायी बस्तियों की, तो अस्थायी बस्तियां मुख्यतः वो लोग बनाते हैं जो अस्थायी रूप से निवास करते हैं, जैसे ऋतु प्रवास करने वाले लोग होते हैं, जैसे चरवाहे होते हैं, यानी कि घुमंतु जातियों के द्वारा जो बनाई जाने वाली सेटलमेंट्स होती हैं उनको हम बोलते हैं अस्थायी बस्तियां। जैसे इनमें हम इनको पक्का मकान नहीं बोल सकते, जैसे घास फूस के द्वारा बनाए जाने वाले ऐसे मकान जो कुछ समय के लिए ही बनाए जाते हैं तो उनको बोलते हैं अस्थायी बस्तियां। और स्थायी बस्तियों में लगभग आज शहरीकरण जो हुआ है वो इसी के कारण हुआ है। शहर जितने भी हैं वो स्थायी बस्तियों के अंदर कंसीडर किए जाते हैं। अस्थायी बस्तियों के अंदर घास फूस के मकान। तो दोस्तों जो बस्तियां होती हैं वो दो प्रकार की होती हैं, स्थायी बस्तियां और अस्थायी बस्तियां। कुछ समय के लिए बनाई जाती हैं अस्थायी बस्तियां घने जंगलों, जैसे जंगलों, गर्म जलवायु प्रदेश, जैसे मरुस्थलीय प्रदेशों में। जैसे दोस्तों आप पश्चिमी राजस्थान में जाओगे तो आपको यहाँ पे इस प्रकार की जो बस्तियाँ हैं जिनको बोलते हैं झोंपड़े टाइप, यानी कि झोंपड़ी आकार की जो बस्तियाँ निर्मित होती हैं वो अस्थायी बनाई जाती हैं। तो ये ऐसे स्थानों पे मिलती हैं जहाँ पे जंगल हो गया, मरुस्थलीय प्रदेश हो गए, या फिर पर्वतीय जो ढाल है उनके ऊपर भी अस्थायी बस्तियों का निर्माण होता है। वहीं बात करें स्थायी बस्तियों की, तो ये दोस्तों वहाँ पे जैसे आजकल पूरे पूरे गांव बसे हुए हैं पक्के मकानों से, पक्के पक्के मकानों से ही क्या बने हुए हैं, पूरे पूरे शहर बने हुए हैं। तो इनको हम बा-, इसमें बात करेंगे स्थायी बस्तियों की। इसके बाद में दोस्तों इसके बाद में दोस्तों यानी कि अस्थायी बस्तियां वहाँ पे होती हैं जहाँ पे आखेट किया जाता है, संग्रहण जातियाँ पाई जाती हैं, स्थानांतरित कृषि की जाती है और ऋतु प्रवास होता है। दोस्तों ये जंगली प्रवृत्ति की जहाँ पे भी बस्तियाँ निर्मित होती हैं उनको अस्थायी बस्ती बोला जाता है। अभी ये शब्द आया है ऋतु प्रवास। तो दोस्तों आपने देखा होगा कि जब राजस्थान के अंदर गर्मी का मौसम आता है तो कुछ चरवाहे यानी कि जो जानवरों को चराते हैं वो अपने जानवरों को लेकर हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, यूपी की साइड चले जाते हैं। यानी कि जब मौसम बदला, ऋतु बदली, तो उसी के अनुसार प्रवास कर जाते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पे अपने जानवरों को लेके चले जाते हैं, उसको हम बोलते हैं ऋतु प्रवास। इसके बाद में दोस्तों हम पढ़ने वाले हैं स्थायी बस्तियों के बारे में। तो आप ऋतु प्रवास की डेफिनेशन यहाँ पे लिख सकते हो। इसके बाद में दोस्तों इसकी डेफिनेशन देख लो एक बार कि ऋतु जो प्रवास होता है वो लोगों का ऋतु के अनुसार आवागमन होता है। जैसे आपने एक नाम सुना होगा गुज्जर बकरवाल, तो वो जम्मू कश्मीर में पाई जाने वाली एक जनजाति है जो क्या करती है, ऋतु के अनुसार पर्वतों से उठकर घाटियों में अपने जीव जानवर जितने भी होते हैं पालतू, जैसे भेड़ बकरी है, उनको लेकर मैदानी क्षेत्रों में आ जाते हैं। तो इसको हम बोलते हैं ऋतु के अनुसार प्रवास। जम्मू कश्मीर में मोस्टली सर्दी पड़ती है और जब वहाँ पे ऋतु में जैसे शीत मौसम के अंदर वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे घास वगैरह जो है वो इतना नहीं हो पाता, तो वहाँ पे अपने जीवों को वो लेकर मैदानी क्षेत्रों में आ जाते हैं, इसी को बोलते हैं ऋतु प्रवास। वहीं बात करें अब दोस्तों, कोई भी आदमी बस्तियों का निर्माण करता है तो अपने लिए हम मकान बनाते हैं, तो मकान बनाने के लिए कुछ स्पेशल चीज़ें देखते हैं कि वहाँ पे वो चीज़ है कि नहीं है। तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जहाँ पे बस्तियों का निर्माण हो सकता है। तो हम कई चीज़ों, जिन चीज़ों को हम गौर करते हैं वही क्या है, बस्तियों के लिए या बसाव के लिए कुछ दशाएं होती हैं। जैसे हम सबसे पहले देखते हैं कि वहाँ की जलवायु जो है अनुकूल होनी चाहिए, अनुकूल जलवायु। अब दोस्तों जैसे आपके जहाँ पर भी मकान है आप वहीं क्यों रहते हो या आप मरुस्थलीय क्षेत्रों में क्यों नहीं रहते, क्योंकि वहाँ की जो क्लाइमेट है वो बड़ी हार्श है, यानी कि वहाँ पे हम रह ही नहीं सकते। वहाँ का जो क्लाइमेट है वो 50 जो डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर वहाँ पे रहता है, तो वहाँ पे हम जो है सर्वाइव कर ही नहीं सकते। तो उसके लिए सबसे पहली जो दशा है, कहाँ पे बस्तियाँ बनेंगी, वहाँ पे सबसे पहले हम देखते हैं कि वहाँ की जो जलवायु है वो अनुकूल होनी चाहिए। फिर है उपजाऊ, उपजाऊ मिट्टी।
मिट्टियां भूमि। तो दोस्तों दूसरी जो दशा है वो देखते हैं हम वहाँ पे मिट्टी, यानी कि यदि वहाँ पे मिट्टी उपजाऊ मिलेगी तो हम वहाँ पे किसी प्रकार की जो है एक्टिविटी कर सकते हैं, जैसे एग्रीकल्चर। तो एग्रीकल्चर कर लेंगे तो हमारा वहाँ पे भरण पोषण हो सकता है और अपन जो है खुद को वहाँ पे सरवाइव करवा सकते हैं। तो दो कंडीशन ये हो गई और तीसरी कंडीशन है जल की उपलब्धता। तीसरी चीज़ दो, दोस्तों हम देखते हैं कहीं पर भी अपन मकान वगैरह खरीदते हैं शहरों के अंदर या फिर गांव में बस जाएं तो सबसे पहले हम देखते हैं कि वहाँ पे पीने का पानी है कि नहीं है। जैसे आप देखते हो हमारी जो भारत की फेमस नदी है गंगा, गंगा के इर्द गिर्द बहुत से सेटलमेंट्स बने हैं। वो इसी कारण बने हैं कि वहाँ पे क्या है, पानी की उपलब्धता है, यानी कि पीने का जो पानी है वो आसानी से प्राप्त हो जाता है। जितनी भी आप प्राचीन सभ्यताओं को देखोगे, जैसे सिंधु घाटी सभ्यता हो गई, मेसोपोटामिया की सभ्यता हो गई, इंका सभ्यता हो गई, तो वहाँ पे एक फेमस नदी आप ज़रूर देखोगे जहाँ पे उनको आसानी से पीने का पानी जो है वो आसानी से उपलब्ध हो पाए। तो हम देखते हैं तीसरी उपलब्धता किसकी, जल की, यानी कि पीने का पानी जहाँ पे है वहीं पे हम क्या करते हैं, बस्तियों का निर्माण करते हैं। तो आपको दोस्तों बसाव के लिए अनुकूल दशाएं हैं वो तीन यहाँ पे नोट करनी है। इसके बाद में हम स्थायी बस्तियों के प्रकार पढ़ेंगे। स्थायी जो बस्तियाँ होती हैं, जो परमानेंट सेटलमेंट्स होते हैं, उनको हम देखते हैं शहरों में या फिर गाँवों में। तो दोस्तों यहाँ पे हमने दो बस्तियों की बात करी थी, अस्थायी और स्थायी की। तो हम बात करते हैं अब स्थायी की, स्थायी बस्तियाँ। अब स्थायी बस्तियाँ दोस्तों दो प्रकार की होती हैं। पहली है ग्रामीण, ग्रामीण बस्तियाँ, ग्रामीण बस्तियाँ, और दूसरी हो गई शहरी बस्तियाँ। जो बस्तियां गांव में बसी हुई हैं उनको हम बोलते हैं ग्रामीण बस्तियां, वहीं शहरों में हैं उनको शहरी बस्तियां। अब जो ग्रामीण बस्तियां होती हैं वो होती हैं संकीर्ण बस्तियां, नहीं प्रकीर्ण, प्रकीर्ण बस्तियां बोलते हैं इनको।
यानी कि ऐसी बस्तियाँ जो जिनका सघन है, यानी कि वो सघन नहीं है, यानी कि वो पास पास में नहीं है। वहीं पे शहरी जो बस्तियाँ होती हैं वो होती हैं सघन, यानी कि आपस में मिली हुई रहती हैं। यहाँ पे जनसंख्या ज़्यादा पाई जाती है, बल्कि ग्रामीण क्षेत्रों में जो बस्तियाँ होती हैं उनमें जनसंख्या कम देखने को मिलती है। तो प्रकीर्ण जो बस्तियाँ होती हैं वो एक दूसरे से दूरी बना के, यानी कि एक मकान यहाँ पे हो गया, एक मकान यहाँ पे हो गया, यहाँ पे प्रकीर्ण बस्तियाँ ऐसे बसती हैं ऐसे। वहीं पे यदि सघन बस्तियों की बात करें तो वो एक दूसरे से जुड़ी हुई रहती हैं और ये शहरों में अधिकतर देखने को मिलती हैं। तो ग्रामीण बस्तियां और शहरी बस्तियां, तो दो प्रकार की जो है स्थायी बस्तियां देखने को मिलती हैं। इसके बाद में दोस्तों हम देखते हैं स्थायी बस्तियों के जो दो प्रकार हमने बात करी थी, रूरल Settlement, पहला जो है रूरल सेटल, Settlement यानी ग्रामीण बस्तियां, और अर्बन Settlement यानी कि शहरी बस्तियां। तो हम बात कर रहे थे कि ग्रामीण बस्तियां जो होती हैं प्रकीर्ण होती हैं, यानी कि इनके जो घर होते हैं वो दूर दूर बने होते हैं, ज़्यादा सघन नहीं होते। वहीं पे जो शहरी बस्तियां होती हैं वहाँ पे घर जो है सघन होते हैं, यानी कि पास पास बने होते हैं। ठीक है, जैसे इस प्रकार जो है मकान की जो दीवारें हैं वो आपस में सटी हुई रहती हैं। वहीं पे बात करें जो ग्रामीण बस्तियां हैं, यहाँ पे लोग क्या करते हैं, जो प्राइमरी सेक्टर की एक्टिविटीज़ होती हैं, हमने बात करी थी कि जो प्राइमरी सेक्टर की जो एक्टिविटीज़ जैसे कृषि, वानिकी यानी कि मत, मत्स्य उत्पादन वगैरह, तो उनके जो घर हैं वो पर्यावरण के अनुकूल ही इनका निर्माण होता है, क्योंकि ये अपने खुद की एक्टिविटी सारी कहाँ पे डिपेंड होते हैं, नेचुरल के ऊपर, यानी कि नेचर के ऊपर डिपेंड होते हैं। इसलिए इनके घर जो होते हैं वो अकॉर्डिंग टू नेचर ही बनते हैं। जैसे वर्षा वाले क्षेत्रों में ढाल वाले घर बनते हैं, जैसे आपने देखा होगा बम्बू के जो घर बने होते हैं, इस प्रकार के जो घर बने होते हैं वो आपको ज़्यादा बारिश वाले क्षेत्रों में देखने को मिलेंगे। जैसे असम वगैरह, जहाँ पे वहाँ पे इस प्रकार के बम्बू से घर बनाए जाते हैं। वहीं पे बात करें हम जहाँ पे वर्षा ज़्यादा होती है और जो क्षेत्र है वो जल से भर जाता है, तो हम यहाँ पे इस प्रकार के घरों का निर्माण करते हैं। नीचे हो गया और यहाँ पे यानी कि एक प्लेटफॉर्म के ऊपर जो है घरों का निर्माण करते हैं। स्टिल्ट, इसको स्टिल्ट भी बोला जाता है, यानी कि एक प्लेटफॉर्म या स्टिल्ट के ऊपर मकान बनाए, नीचे पानी भरा हो, वो कोई दिक्कत नहीं होती इससे। तो ये है पर्यावरण के अनुकूल जो है घरों का निर्माण होता है। इनमें मुख्यतः जो उपयोग आने वाली सामग्री है उसमें घास, फूस, मिट्टी, ईंटें और चिकनी मिट्टी ही इनमें उपयोगी होती है। वहीं पे बात करें हम शहरी बस्तियों की, तो ये है, ये कोई पर्यावरण के अनुकूल नहीं बनाए जाते हैं। ये समतल मैदान होता है, वहाँ पे पूरा पूरा जो है वो शहर बन जाता है। इसमें पर्यावरण की कोई जो है मुख्य अहमियत नहीं होती है। वहीं पे बात करें इसमें उपयोगी सामग्री की, तो इसमें जो है सीमेंट और पत्थर ही मोस्टली, या फिर ईंटें और या फिर जो पंक, जो पके हुए कंटेनर होते हैं लोहे के, उनसे भी मकान बनाए जाते हैं। तो ये हमने पढ़े यहाँ पे ग्रामीण बस्तियाँ और शहरी बस्तियों के प्रकार।